नमस्कार दोस्तों, मैं PIYUSH SAXENA EspireForLearning YouTube channel में आपका स्वागत करता हूं। तो बताइए कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप अच्छे होंगे और साथ ही साथ गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे होंगे और आपने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो हमारे EspireForLearning YouTube channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बढ़ते हैं आज के टॉपिक पर। आज है 28 मई 2021। तो 28 मई 2021 से जितनी भी CurrentAffairs बनेगी सारी मैं आपके साथ इस वीडियो में डिस्कस करूंगा और साथ ही उनसे रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट्स भी मैं आपको बताऊंगा कि पहले हम लेंगे एक एक टॉपिक करके एमसीक्यू उठाएंगे, उसके बारे में पढ़ेंगे और उनके ऑप्शंस के बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो ऐसे ही कुछ मिला-जुला सेशन रहने वाला है। अगर आपने ये वीडियो अभी तक शेयर नहीं करी है तो हर जगह इसको शेयर कर दें जहां तक आपकी रीच हो। Instagram, टेलीग्राम, फेसबुक, व्हाट्सअप, हर जगह इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें। हर एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट रहने वाली हो। जितने भी एग्जाम्स में CurrentAffairs का टॉपिक आता है हर एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट रहने वाली है ये वीडियो। आप ये क्वेश्चन स्क्रीन पर देख रहे होंगे, ये पहला क्वेश्चन है। अगर आपको इसका आंसर पता है तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। बाकी मैं आपके, आपके साथ ये क्वेश्चन आगे डिस्कस करूंगा। बढ़ते हैं आगे। तो आप ये देख रहे होंगे कि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, लाइक करना भी ना भूलें और कमेंट करके आप मुझे लास्ट में ज़रूर बताइएगा कि आपको सेशन कैसा लगा। और इसकी पीडीएफ आपको telegram channel पर मिल जाएगी। telegram channel का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। बढ़ते हैं हम टॉपिक की तरफ कि पहला क्वेश्चन क्या है। तो पहला क्वेश्चन ये आप स्क्रीन पर देख रहे हैं कि which tech firm has become fourteenth Indian unicorn this year after SoftBank funding. तो कौन सी टेक फर्म सॉफ्ट बैंक फंडिंग के बाद इस साल 14वीं इंडियन यूनिकॉर्न बन गई है। तो अभी किस कंपनी में सॉफ्ट बैंक ने फंडिंग करी है उसके बाद वो इंडिया की 14वीं या फोर्टीन्थ इंडियन यूनिकॉर्न बन गई है। तो उस कंपनी का नेम आपको बताना है। अगर पता है तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा कि इसका आंसर क्या रहेगा। तो इसका जो राइट आंसर रहने वाला है वो आप सबको पता होना चाहिए कि इसका जो राइट आंसर है वो है जीटा। जीटा ये कंपनी है, इसका नेम आपको याद रखना है। ये अभी फोर्टीन्थ इंडियन यूनिकॉर्न कंपनी बनी है इस साल की और इसमें फंडिंग किसकी रही है तो सॉफ्ट बैंक की। सॉफ्ट बैंक ये कहाँ की कंपनी है तो ये कंपनी है यूएसए की, आपको ये याद रखना है। और जीटा का जो हेडक्वार्टर है बेंगलुरु में है, इसकी ये आपको याद रखना है कि इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है जीटा का।
बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ कि which company is buying Metro Goldwyn Mayer Studios an American media company है फॉर 8.48 बिलियन यूएस डॉलर। तो अमेरिकी media company Metro Goldwyn Mayer studio है ये एक को किस कौन सी कंपनी ने 8.45 बिलियन अमेरिकी डॉलर में खरीद रही है? तो ये बताना है आपको कमेंट बॉक्स में इसका आंसर कि उस कंपनी का नेम क्या है जो मेट्रो गोल्डवाइन मेयर स्टूडियो को 8.45 बिलियन में खरीद रही है। तो ये आपको इसका आंसर बताना है। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो है अमेजॉन। अमेजॉन इसको खरीद रही है 8.45 बिलियन अमेरिकी डॉलर का ये समझौता रहा है मेट्रो गोल्डवाइन मेयर स्टूडियोज और अमेजॉन के बीच। दोनों का आपको ये याद रखना है। तो इसको बाय किसने करा है? अमेजॉन ने। अमेजॉन के जो इस टाइम सीईओ हैं वो जेफ बेजोस हैं और 5 जून से जो अब आने वाले हैं उनका नेम मैं आपको आगे बताऊंगा। तो नेक्स्ट जो क्वेश्चन है ये आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे। अगर वीडियो अच्छा लग रहा है तो लाइक करना ना भूलें। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ कि which country will launch mobile tech platform Unite Aware for UN peacekeepers, it will provide train terrain related information. तो ये आपको बताना है कि कौन सा देश संयुक्त राष्ट्र शांति सैनिकों के लिए mobile tech platform Unite Aware launch करेगा, यह इलाके से संबंधित जानकारी प्रदान करेगा। तो बताना है कि किस कंट्री ने ये यूनाइट अवेयर एक ये प्लेटफॉर्म है इसको लॉन्च करा है। अब ये यूएन पीस कीपर्स हर देश से यूएन में ये अपने सैनिक को भेजा जाता है, यूएन में, यूनाइटेड नेशन में उन्हें ही बोला जाता है यूएन पीस कीपर्स। तो किस देश ने अपने यूएन पीस कीपर्स के लिए यूनाइट अवेयर प्लेटफॉर्म लॉन्च करा है? तो वो देश है भारत। हमारे प्यारे भारत या इंडिया ने ये प्लेटफॉर्म लॉन्च करा है। अब ये किस लिए करा है? तो यह इला-, इस से संबंधित जानकारी प्रदान करेगा। तो ये भी आपको याद रखना है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि who will be reintroduced in India in November after being declared extinct in 1952। 1952 में विलुप्त घोषित होने के बाद नवंबर में भारत में फिर किसे फिर से लाया जाएगा? तो आपको बताना है उसका नेम जिसको ये फिर से दोबारा से रीइंट्रोड्यूस करा जा रहा है नवंबर में। अब ये 1952 में एक्सटिंक्ट या विलुप्त हो गया था। तो इसका पहले आंसर देख लेते हैं। इसका जो राइट आंसर रहेगा चीता।
जो चीता है इसे विलुप्त घोषित कर दिया गया था उन्नीस सौ बावन में। अब इसको दोबारा से साउथ अफ्रीका, अफ्रीका से इसको लेके आया जा रहा है। और ये कहाँ पर सबसे पहले इसे रखा जाएगा तो वो है मध्य प्रदेश का कूनो नेशनल पार्क। मध्य प्रदेश के कूनो नेशनल पार्क में इसे सबसे पहले लाया जाएगा चीते को। तो ये वर्ल्ड का जो सबसे तेज भागने वाला जानवर है वो है चीता। ये लैंड में सबसे तेज भागता है, जमीन पर इसको दोबारा से इंडिया में लेके आया जा रहा है। तो ये आपको इसका नेम याद रखना है। और ये विलुप्त कब हुआ था तो उन्नीस सौ बावन में। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ कि Amazon executive will take over the charge of CEO role from July five. अच्छा, जून फाइव नहीं था, ये जुलाई फाइव था। तो what is their name? Amazon के कार्यकारी पांच जुलाई से सीईओ की भूमिका निभाएंगे। उनका नाम क्या है ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आपको ये अगर नहीं पता है तो मैं आपको बताता हूं। इसके जो राइट आंसर रहेगा एंडी जेसी। एंडी जेसी का नेम आपको याद रखना है, यही सीईओ बनेंगे अमेजॉन के। और जेफ बेजोस इससे अभी जो चल रहे हैं इस टाइम, जेफ बेजोस का नेम भी आपको याद रखना है। और ये अब एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर बन जाएंगे अमेजॉन के। और जो सीईओ अब पांच जुलाई से नए हों, नए जो होंगे उनका नेम आपको याद रखना है, वो है एंडी जेसी। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ की नेक्स्ट क्वेश्चन से बढ़ने से पहले अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं करा है तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें। H S Doraiswamy known for his participation in Quit India Movement and Vinod Vinoba Bhave Bhoodan movement has passed away. He was one hundred three. So what was the profession of H S Doraiswamy? Bharat छोड़ो आंदोलन और विनोबा भावे के भूदान आंदोलन में भाग लेने के लिए जाने वाले जानने वाले एच एस दोरेस्वामी का निधन हो गया है। वह एक सौ तीन वर्ष के थे। अब आपको बताना है कि एच एस दोरेस्वामी का पेशा क्या था। तो एच एस दोरेस्वामी जो थे एक फेमस फ्रीडम फाइटर थे, स्वतंत्रता सेनानी थे। आपको इससे अंदाजा हो गया होगा क्वेश्चन से कि क्विट इंडियन मूवमेंट और विनोबा भावे के भूदान आंदोलन में काफी योगदान रहा था इनका। किनका? एच एस दोरेस्वामी का। ये फेमस स्वतंत्रता सेनानी थे जिनका हाल ही में निधन हो गया है। बढ़ते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि Akanksha, a portal that provide comprehensive detail on all the CSR, corporate social responsibility activities was launched by Chief Minister B S Yediyurappa in which state? तो आकांक्षा एक पोर्टल जो सभी C S R corporate social responsibility गतिविधियों पर व्यापक विवरण प्रदान करता है, मुख्यमंत्री वी एस येदियुरप्पा द्वारा किस राज्य में लॉन्च करा गया है? तो अगर आपको पता है कि वी एस येदियुरप्पा किस राष्ट्र या राज्य के मुख्यमंत्री हैं तो आप यहां से इसका राइट आंसर टिक कर सकते हैं। तो ये जो स्टार्ट करा गया है आकांक्षा एक प्लेटफॉर्म है, इस, इसको कर्नाटक राज्य में इसको लाया गया है और बी एस येदियुरप्पा कर्नाटक के चीफ मिनिस्टर हैं, इनके द्वारा इस लॉन्च करा गया है। तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि which small finance bank has become the first small finance bank to offer its NRI customer segment the ease of account opening online. कौन सा लघु वित्त बैंक अपने एनआरआई ग्राहक वर्ग को ऑनलाइन खाता खोलने में आसानी प्रदान करने वाला पहला लघु वित्त बैंक बन गया है? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो आपको बताना है। तो राइट आंसर इसका जो है वो है इक्विटस स्मॉल फाइनेंस बैंक। अब पहले इसके बारे में पढ़ते हैं कि ये लॉन्च क्या करा है। इक्विटस स्मॉल फाइनेंस बैंक ने अभी लॉन्च करा है, फर्स्ट स्मॉल फाइनेंस बैंक ये बना है। Offer its NRI customer segment to ease of account opening online. जितने भी एनआरआई होते हैं, नॉन रेसिडेंस इंडियन, जो बाहर देशों में रहते हैं, वो इंडिया में अपना ऑनलाइन खाता खोल सकते हैं और ये फैसिलिटी देने वाला जो पहला स्मॉल फाइनेंस बैंक बना है वो है इक्विटस स्मॉल फाइनेंस बैंक। तो इसका नेम आपको याद रखना है इक्विटस स्मॉल फाइनेंस बैंक का। इसका हेडक्वार्टर चेन्नई में है। तो तमिलनाडु के चेन्नई में इक्विटस स्मॉल फाइनेंस बैंक का हेडक्वार्टर है और उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक का कर्नाटक के बेंगलोर में, एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक का राजस्थान के जयपुर में और उत्कर्ष स्मॉल फाइनेंस बैंक का बनारस में है। तो ये आपको इनके हेडक्वार्टर भी याद करते चलने हैं, एक नंबर में ये एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। तो ये आपको याद रखना है कि एनआरआई कस्टमर सेगमेंट जो लॉन्च करा है इक्विटस स्मॉल फाइनेंस बैंक ने लॉन्च करा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि national award winning actor Neena Gupta is coming out with her autobiography. What is the name of her autobiography? तो राष्ट्रीय पुरस्कार विजेता अभिनेत्री नीना गुप्ता अपनी आत्मकथा लेके आ रही हैं। उनकी आत्मकथा का नाम क्या है? अब ये नीना गुप्ता ये एक्टर थी, अब ये किस मूवी में है? तो आपने बधाई हो मूवी देखी होगी जिसमें आयुष्मान खुराना की जो मदर का रोल करा है नीना गुप्ता ने करा है और इनकी ये ऑटोबायोग्राफी है सच कहूँ तो। ये अपनी फर्स्ट ऑटोबायोग्राफी के साथ ये लेकर आ रही हैं। तो सच कहूँ तो किसकी ऑटोबायोग्राफी है? नीना गुप्ता की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which private sector lender bank has launched a facility for linking a unified payment interface ID with its digital wallet pocket? किस निजी क्षेत्र के बैंक ने यूनिफाइड पेमेंट्स इंटरफेस आईडी को अपने डिजिटल वॉलेट या पॉकेट से जोड़ने की सुविधा शुरू करी है? तो ये आपको बताना है कि फर्स्ट जो बैंक है वो कौन सा बैंक बना है जिसने यूपीआई आईडी को डिजिटल वॉलेट से भी हम उसमें जोड़ सकते हैं। तो ये पॉकेट जो हमारा होता है डिजिटल वॉलेट, ये डिजिटल पॉकेट कहलाता है। इसमें हम यूपीआई आईडी इस पे ऐड कर सकते हैं। पहले यूपीआई आईडी हम अपने बैंक अकाउंट से ही ऐड कर सकते थे, अब ये फैसिलिटी डिजिटल, डिजिटल वॉलेट में भी आने लगी है और इसको लॉन्च करा है आईसीआई बैंक ने। आईसीआई बैंक के द्वारा इसको लॉन्च करा गया है, तो ये आपको याद रखना है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ कि who has hiked its stake to 5.06 in Union Bank of India? Earlier held 3.09 stake in UBI. Union Bank of India में पहले जो स्टेक था 3.09 था और अब कितना हो गया है 5.06। अभी किस कंपनी ने ये स्टेक हायर करा है तो ये आपको बताना है। तो राइट आंसर रहेगा वो आपको बताना है। राइट आंसर जो इसका है एलआईसी। एलआईसी के द्वारा ये स्टेक हासिल करा गया है। पहले था 3.09% यूबीआई मतलब यूनियन बैंक ऑफ इंडिया में, अब ये कितना हो गया है तो 5.06%। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं कि who has become first Indian to win Rudolf V Schindler award. तो रुडोल्फ वी शिंडलर पुरस्कार जीतने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा कि रुडोल्फ वी शिंडलर पुरस्कार जो जीता है डॉक्टर नागेंद्र रेड्डी, डॉक्टर नागेश्वर रेड्डी के द्वारा ये अवार्ड जीता गया है। और इसको देता कौन है? American Society of gastrointestinal gastrointestinal endoscopy, ये गैस्ट्रोस्कोपी होती है, उसी में इनका योगदान रहा था। रुडोल्फ वी शिंडलर अवार्ड जीता है डॉक्टर नागेश्वर रेड्डी ने। बस आपको ये नाम और ये अवार्ड का नेम आपको याद रखते चलना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं कि which Indian Institute of Technology and Monash University Australia, ये मोनाश यूनिवर्सिटी कहाँ पर है? ऑस्ट्रेलिया में है। और किस इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी के साथ इस, इन्होंने डेवलप करा है यूनिक डिटेक्टर फेक बस्टर। तो किस भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान ने अद्वितीय डिटेक्टर फेक बस्टर विकसित करा है? तो पहले आप आईआईटी का नेम देख लीजिए कि किसके द्वारा इसको लॉन्च करा गया है, तो वो है आईआईटी रोपड़। आईआईटी रोपड़ ने मोनाश यूनिवर्सिटी ऑफ ऑस्ट्रेलिया के साथ मिलकर ये डेवलप करा है यूनिक डिटेक्टर फेक बस्टर। अब ये फेक बस्टर क्या है? ये ऑनलाइन जो भी मीटिंग होती है उसमें जो आपका फेस है उसको पूरा डिटेक्ट करके अच्छे से ये दिखाएगा, या फेशियल वेरिफिकेशन के लिए ज़्यादातर इसका यूज़ होगा। यहाँ से आप इसको अच्छे से कवर कर सकते हैं कि फेशियल वेरिफिकेशन के लिए ये फेक बस्टर जो लॉन्च करा है यूनिक डिटेक्टर है, इसको Indian Institute of Technology Ropar के द्वारा इसे डेवलप करा गया है। और किसके साथ मिलकर करा है तो वो है मोनाश यूनिवर्सिटी ऑस्ट्रेलिया के साथ। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ कि नासा ने part, NASA partners with whom to develop earth system observatory. NASA ने पृथ्वी प्रणाली वेधशाला विकसित करने के लिए किसके साथ साझेदारी करी है? तो अगर आपको पता है तो इसका आंसर जरूर बताइएगा कि नासा ने किसके साथ समझौता या ये समझौते पर हस्ताक्षर करे हैं पृथ्वी प्रणाली वेधशाला विकसित करने के लिए। तो इसरो के साथ समझौता रहा है नासा का। नेशनल एरोनॉटिक्स स्पेस एजेंसी का हेडक्वार्टर इसका न्यूयॉर्क में है और नहीं वॉशिंगटन डीसी में है, और इसरो के साथ समझौता रहा है। इसरो का हेडक्वार्टर कर्नाटक के बेंगलुरु में है, जी सतीश रेड्डी इसके हेड या चेयरमैन है, ये आपको याद रखना है। तो इसरो के समझौता रहा है नासा के साथ to develop earth system observatory. अब बढ़ते हैं लास्ट क्वेश्चन की तरफ कि लास्ट क्वेश्चन क्या है। Who has receive F I H president award. तो इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन के प्रेसिडेंट्स अवार्ड किसके द्वारा जीता गया है या किसको मिला है? तो एफ आई एच प्रेसिडेंट्स पुरस्कार किसको मिला है? F I H international hockey federation, ये दिया गया है वी के पांडियन। ये एक I S V के पांडियन को F I H presidents award दिया गया है और ये उड़ीसा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक के द्वारा इनको दिया गया है। तो उड़ीसा के चीफ मिनिस्टर का नेम भी आपको याद रखना है, नवीन पटनायक, इनके द्वारा ये एफ आई एच प्रेसिडेंट्स अवार्ड इनको दिया गया है। इंटरनेशनल हॉकी प्रेसिडेंट का पुरस्कार जो मिला है बी के पांडियन को, तो इनका नेम आपको याद रखना है बी के पांडियन का एफ आई एच प्रेसिडेंट्स अवार्ड। जितने भी करंट अफेयर बनती 28 मई से। तो यहाँ तक हमने यह कवर कर ली है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना ना भूलें, कमेंट करके ज़रूर बताएं कि वीडियो आपको कैसा लगा और साथ ही पीडीएफ आपको हमारे telegram channel पर मिल जाएगी, वहाँ से पीडीएफ को डाउनलोड करें और इसको एक से दो बार रिवाइज कर लें। और वीडियो को जहां तक आपकी रीच हो, Instagram, टेलीग्राम, फेसबुक, व्हाट्सअप, हर जगह वीडियो को शेयर करना ना भूलें। चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन प्रेस कर लें, जिससे जितनी भी अपकमिंग वीडियोस होंगी उनका नोटिफिकेशन आपको डे बाय डे मिलता रहेगा। गुड बाय, मस्त रहें और साथ ही तैयारी करते रहें।